मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगे। मित्रों, वर्ष 2023 में वल्लभाचार्य जयंती कब मनाई जाएगी, जानिए सही दिन व तारीख क्या है और यह जयंती क्यों मनाई जाती है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, श्री वल्लभ आचार्य जयंती हिंदू वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को मनाई जाती है। वल्लभ आचार्य एक उत्साही दार्शनिक थे जिन्होंने पुष्प संप्रदाय की मान्यताओं की स्थापना की। हिंदू धर्म में वल्लभ आचार्य जयंती सबसे समर्पित त्योहारों में से एक है। बहुत से लोग यह भी मानते थे कि श्री वल्लभ आचार्य ही वह व्यक्ति थे जिन्हें shreenathji के रूप में भगवान कृष्ण से मिलने का अवसर प्राप्त हुआ था। कुछ लोगों का यह भी मानना है कि श्री वल्लभाचार्य अग्नि देवता का पुनर्जन्म है। श्री वल्लभाचार्य जी के पिता प्रकांड विद्वान और धार्मिक पुरुष थे। महापुरुष वल्लभाचार्य का परिवार काफी बड़ा और समृद्ध था। इनकी दो बहनें तथा तीन बड़े भाई थे। इनके भाइयों का नाम रामकृष्ण भट्ट, रामचंद्र भट्ट और विश्वनाथ भट्ट था और बहनों का नाम सरस्वती और सुभद्रा था। वल्लभाचार्य जी का विवाह पंडित श्रीदेव भट्ट जी की कन्या महालक्ष्मी से हुआ था और इनके दो पुत्र हुए जिनका नाम गोपीनाथ और श्री पिट्ठलनाथ था। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2023 में श्री वल्लभाचार्य जयंती 16 अप्रैल दिन रविवार को मनाई जाएगी। एकादशी तिथि शुरू होगी 15 अप्रैल 2023 को रात आठ बजकर चालीस मिनट पर। एकादशी तिथि समाप्त होगी 16 अप्रैल 2023 को शाम छः बजकर पंद्रह मिनट पर।